इस दुनिया में जो भी जन लेता है वह एक ना एक दिन नर्था भी जरूर है। कि वह अपने कामों और जिनमेदारियों से फारिग हो सके। लेकिन हम इंसान यम्राज के संकेतों को पहचान नहीं पाते और कोई अंतिम इच्छा लेकर ही मृत्यू के समीर पहुच जाते हैं। जानकारी के अनुसार बज़ूर की मृत्यू कुछ दिन पहले हो गई थी मगर वह दोबारा जिन्दा हो गया। जिसके बाद से ही उन्हीं दूर दूर से लोग देखने आ रहे हैं। मरने के बाद बापिस जिंदा होने के बाद ये बज़ूर पर लोग की कहानी सुना कर सब को हैरानी में डाल रहा है। मिली जानकारी के अनुसार फिरोजाबाद जिला मुख्याले से थोड़ी दूरी पर बसे एक गाउमुक रामपुर के एक बुज़ुद की दास्ताइं दिनों सुर्खिया बटोर रही है। यहां के रहने वाले ज्यान सिंग ये लोगों को आश्चर्य में डाल दिया है। ज्यान सिंग ने दुनिया के सामने एक ऐसा रहस्य लाकर रख दिया है जिसके बारे में कोई सपने में भी नहीं सोच सकता। ग्यान सिन के चर्चा बटोरने का कारण उनकी मौत का विशय है। आपको हम बता दे की दो दिन पहले ही सांस रुखने के कारण ग्यान सिन की मृत्य हो गई थी परंतु वह अभी जिन्दा है। अब आप सोच रहे होंगे की भला कोई मरा हुआ व्यक्ति जिन्दा कैसे हो सकता है। तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए हम आपको बता दे की अचानक हुई मौत के बाद ग्यान सिन के घर वाले उनके अंतिम संसकार की तैयारियां कर रहे थे। जब वह बुजूर्प को जलाने के लिए शमशान घाट ले जाने लगे तो उन्होंने उसके शरीर में कुछ हलचल महसूस की। अचानक से मुर्दे को हिलता हुआ देखकर वहां मौजूद लोग काफी डर गए। मगर गाओं के ग्रामीन नेपाल सिन्ग ने बताया कि शायद ग्यान सिन्ग में जान फिर से लोट आए है। जिसके कुछ सेकन बाद ही ग्यान सिन्ग उर्ठ खड पीटा गया और साथ ही उनके उपर उबलता हुआ पानी डाल दिया गया। वहीं एक रिपोर्ट के अनुसार ग्यान सिन्ग के घर वालों का कहना है कि अमराज के दूप किसी और व्यक्ती के धोखे में ग्यान सिन्ग को ले गए परन्तु अभी ग्यान सिन्ग का समय बाखी इसलिए उन्हें वापस भेज दिया गया।